नमस्कार नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ आपने देखा होगा बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं जहां पर बताया जा रहा है कि चाइना ने मिसाइल्स की वर्षा कर दी है ताइवान की तरफ। यहां पर आप देख पाओगे China's People's Liberation Army rains literally बारिश कर दी है Ballistic Missiles की टुवर्ड्स ताइवान। और ताइवान में आज के समय जैसे हम इंडिया में कहते हैं डर का माहौल है, आ, क्योंकि देखिए इनको पता नहीं कौन सा मिसाइल किस शहर पे कहाँ पर गिर जाएगा, क्योंकि सारे मिसाइल बिल्कुल ताइवान के ऊपर से होके गुजर रहे हैं। और अभी के लिए तो देखा जा रहा है कि 11 के 11 मिसाइल बिल्कुल ताइवान को पार करके ताइवान के पीछे का जो सी है वहां पर जा रहे हैं। अभी मैं आपको समझाता हूं, देखो यहाँ पे आप देख पाओगे ये ताइवान का मैप है, ये यहाँ पर चाइना हो गया। ये जो लोकेशन है ना, ये यहाँ पर चाइना ने सेट कर दी है और लगातार यहाँ से मिसाइल लॉन्च होते हैं और सीधा यहाँ पे इनका ब्लास्ट हो रहा है। ये एक ज्यादा अच्छी रिप्रेजेंटेशन है। चाइना यहाँ पर यूज कर रहा है D F five B missile. ये चाइना कहता है कि इनके शॉर्ट रेंज मिसाइल है, ये एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, मतलब कि चाइना अगर चाहे तो न्यूक्लियर वॉरहेड यहाँ पर माउंट कर सकता है। ऑब्वियसली अभी यहाँ पर कोई न्यूक्लियर वॉरहेड माउंट नहीं किया गया। तो इस तरीके से जो चाइना का मेनलैंड है यहाँ से लगातार ये लोग मिसाइल दाग रहे हैं। कई वीडियो सामने आई हैं कि किस तरीके से मिसाइल दागे जा रहे हैं और आप इमेजिन कर सकते हैं ताइवान की पब्लिक में आज के समय क्या पैनिक होगा, क्योंकि जब मिसाइल सीधा इनके ऊपर से गुजरता है तो यहाँ पर जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये एक्टिव हो जाते हैं, आर्मी एक्टिव हो जाती है, क्योंकि आपको पता नहीं कि कब कोई मिसाइल की जो ट्रेजेक्ट्री है ये सीधा ताइवान की धरती पर ही गिर जाए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चाइना ये सब क्यों कर रहा है। अगर मान लीजिए ये अभी चाइना करेगा, आने वाले चार दिन तक चाइना ये सब करके साइकोलॉजिकली ताइवान को तोड़ने की कोशिश करेगा, ये आप कह लीजिए एक फॉर्म ऑफ टेररिज्म ही है। चाइना काफी हद तक टेरराइज कर रहा है ताइवान के लोगों को। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि यूएस का यहाँ पर क्या स्टांस है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इंडियन नेवी ने रिसेंटली रिसीव किए हैं दो M H sixty R multi role helicopter, किस देश से? इजराइल, यूके, यूएसए या फिर जर्मनी। इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए थे, ये बहुत न्यूज में था कि इंडियन नेवी को पहले दो M H sixty R multi role helicopter मिल चुके हैं। इसका आंसर करिए कमेंट सेक्शन में, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में, और जो लोग सही आंसर करेंगे मैं कोशिश करूंगा उनकी कमेंट को हार्ट देने की, ताकि बाकी लोग भी समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। ऑलराइट, तो सबसे पहले तो देखिए मैं आपको बताऊंगा कि रियलिटी में ताइवान में आज के समय हो क्या रहा है। एक तो है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया आपको दूर दूर से बताता है कि चाइना ने ये कर दिया, ताइवान बेखौफ है वगैरह, मगर आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट है कि रियल पिक्चर क्या है, तभी आप समझ पाएंगे कि समीकरण क्या है ताइवान, यूएस और चाइना की। नैन्सी पेलोसी यूएसए के पार्लियामेंट की स्पीकर जब ताइवान में आई तब ताइवान की सरकार ने तो उनका welcome किया बहुत ही अच्छे से, मगर ताइवान के कई लोकेशंस पे देखा गया कि लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे इस विजिट का। और अगेन यहाँ पे मैं आपको कोई आर्टिकल चाइना के सरकारी मीडिया का नहीं दिखाऊंगा क्योंकि लगेगा कि वो तो खैर यही बात ही करेंगे। यहाँ पर मैं आपको आर्टिकल दिखाऊंगा यूके और यूएसए के, जहां पर लिखा है कि mood shifts in Taiwan as Nancy Pelosi visit raises fears of war. Taiwan के लोगों ने नैन्सी पेलोसी के अगेंस्ट काफी नारे लगाए, ये कहा कि get out of here, we don't need you. Again ये मैं आपको आर्टिकल दिखा रहा हूँ फॉक्स न्यूज़ का। ये एक बहुत ही फेमस अमेरिकन न्यूज़ आउटलेट है। नैन्सी पेलोसी जब विजिट कर रही थी तो कई ताइवान के लोगों को लगा कि ये यहाँ पर वॉर स्टार्ट करवा देगी, यूएस बाद में ताइवान के डिफेंस पे आएगा नहीं, ताइवान के लोगों को खुद ही अपनी रक्षा करनी पड़ेगी। ना अब आप यहाँ पर पूछोगे ताइवान में ऐसी इमेजेस सामने क्यों आई, नैन्सी पेलोसी की विजिट को लेकर ऐसे प्रोटेस्ट क्यों हुए? देखो प्रॉब्लम मैं कहूँगा यहाँ पर आती है कि यूएसए में ना एक डिसाइसिव लीडर नहीं है। लीडर देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, मंगोलों ने कई सदियां बिता दी नोमैड्स की तरह, कुछ खास उन्होंने किया नहीं। फिर एक दिन चंगेज खान जैसा लीडर आया, उसने मंगोल एम्पायर को इतना फैला दिया, उसके बाद एक के बाद एक उनके कई लीडर आए और मंगोल एम्पायर ने कई सदियों तक एशिया इवन यूरोप के पार्ट्स को डोमिनेट किया। ये होती है लीडर की पावर। एक लीडर अगर आपका सही निकल गया तो मंगोल्स जो काफ़ी कम आबादी के एक एथनिक ट्राइब थे, ये लोग पूरे एशिया को कॉन्कर कर सकते हैं। यूएसए में प्रॉब्लम यही है कि दुनिया को समझ नहीं आता कि इनकी लीडरशिप कहना क्या चाहती है, इनकी एक्चुअल पॉलिसी क्या है। क्योंकि एक दिन यूएस कुछ कहता है, बाद में यूएसए की सरकार का कोई विंग होगा वो अपनी बात को कट कर देगा। अब फॉर एग्जांपल नैन्सी पेलोसी गई ताइवान में, जो बाइडन इस विजिट के खिलाफ थे। और सबसे अजीब बात देखिए, माइक पॉम्पेओ, माइक पॉम्पेओ आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, मतलब कि आप कह लीजिए यूएसए के विदेश मंत्री थे। इन्होंने जो बाइडन की आलोचना करी, क्यों? क्योंकि जो बाइडन ने वार्निंग दी थी पेलोसी को कि प्लीज आप ताइवान ना जाइए। इन्होंने कहा कि क्या मैसेज सेंड कर रहे हो, दुनिया क्या सोचेगी, क्वाड क्या सोचेगा हमारे बारे में कि यूएस इंटरनली इतना बटा हुआ है पेलोसी की विजिट को लेकर। हालांकि बाद में जब पेलोसी एक बार चली गई तो यूएस की नेवी कमिटेड थी कि हम इनको डिफेंड करेंगे, मगर उसके बियॉन्ड आप अगर जाओ कि अगर मान लो चाइना ने ताइवान पे अटैक कर दिया पेलोसी की विजिट खत्म होने के बाद, पेलोसी तो वापस यूएस आ गई, उसके बाद अगर मान लो चाइना ने एक के बाद एक मिसाइल अगर दाग दिए ताइवान पर, तब यूएस क्या करेगा? तब क्या यूएस चाइना के डिफेंस में आएगा? अब इसको लेकर भी कोई प्रॉपर लीडरशिप है नहीं यूएसए में। आप सबको याद होगा जो बाइडन ने आज से कई महीनों पहले काफी बार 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 ये रिपीट करके कहा था कि अगर चाइना ने अटैक किया ताइवान को तो यूएस मिलिटरीली रिस्पॉन्ड करेगा। अब अजीब बात देखिए, अमेरिका का ही मीडिया कह रहा है कि व्हाइट हाउस, जहां पर बेसिकली जो बाइडन रहते हैं, जिनकी सरकार व्हाइट हाउस से ही चलती है, व्हाइट हाउस ने बाद में कहा कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहाँ कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुआ। ये चीज़ कई बार देखी गई, जो बाइडन ने कई बार बोला कि हम ताइवान को बैक करेंगे, बाद में व्हाइट हाउस ने खुद ही अपने प्रेसिडेंट की जो स्टेटमेंट है इसको कैंसिल कर दिया। अब ये सब जो न्यूज हम इंडियंस पढ़ रहे हैं, ताइवान के लोग भी पढ़ते होंगे, वहां पे शौक होगा। इन लोगों ने खुद ही डिसाइड नहीं किया कि इनको करना क्या है, ये खुद कुछ कमिटमेंट करना नहीं चाहते। और फिर जो रिसेंट एग्जाम्पल हुआ यूक्रेन का, ये देखकर ताइवान जैसे जो कंट्रीज हैं वो भी चौंक गए होंगे कि यूएसए ने बिल्कुल हाथ पीछे खींच लिए और दूर दूर से अब ताइवान को ये मिसाइल्स वगैरह सेंड कर रहे हैं और पीछे से चुपचाप रशिया बहुत सारा एरिया यूक्रेन का कैप्चर कर चुका है। एक भी यूएस सोल्जर्स यूएस गवर्नमेंट ने खुद नहीं भेजा यूक्रेन में। अब बीच में ताइवान ने यह भी कोशिश करी कि इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स आ जाए, इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए थे। ताइवान ने बहुत जोर लगाया, यूएसए में बड़ा प्रेशर डाला कि कुछ न्यूक्लियर वेपन्स ही हमको दे दो, हम उससे डरा देंगे चाइना को, धमका देंगे कि अगर आपने हम पे अटैक कर दिया, कोई मिसाइल हम पे गिरा तो हम भी जवाब देंगे, इससे एक डेटरेंट सा क्रिएट हो जाएगा। यूएस यहाँ पर भी नहीं माना, यूएसए ने कह दिया कि ये नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का वायलेशन होगा। तो सिंस यूएस इतना ज़्यादा इनडिसाइसिव है, यूएस की तरफ से आप कह लीजिए कोई प्रॉपर पॉलिसी हमको समझ नहीं आती कि है क्या ताइवान को लेकर। चाइना बड़ा कॉन्फिडेंट फील कर रहा है कि अभी के लिए तो ताइवान को जितना टेरराइज करना है कर लो, खूब मिसाइल इनके आसपास मार लो, एक आध मिसाइल अगर लग भी गया ना तब भी यूएसए ने कुछ खास नहीं करना। हाँ ये अलग बात है, मैं कहूँगा कि अगर मान लो बिल्कुल चाइना ताइवान पर चढ़ाई करना स्टार्ट कर देता है और अपनी मिलिट्री भेजता है तो हो सकता है मे बी यूएस वेपन्स प्रोवाइड करे ताइवान को या फिर और तरफ से प्रेशर बिल्डअप करने की कोशिश करे, दैट माइट बी पॉसिबल। मगर जो ये मिसाइल स्ट्राइक्स हैं इनका क्या होगा? तो देखिए आने वाले चार दिन बहुत ज़्यादा टेंशन वाले होंगे ताइवान के लिए और मैं उम्मीद यहाँ पर यही कर रहा हूँ कि चाइना जो ये लाइव फायरिंग कर रहा है मिसाइल की, कोई मिसाइल ताइवान को लग ना जाए, कोई सिविलियंस की यहाँ पर डेथ ना हो जाए। ये ताइवान के लिए खराब होगा, ग्लोबल इकोनॉमी के लिए खराब होगा। I hope in the end sense prevails. ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि इंडियन नेवी को मिले हैं रिसेंटली दो M H sixty R multi role helicopter किस देश से? तो सही उत्तर यहाँ पे है option C, United States of America. दो हेलीकॉप्टर मिल गए हैं टोटल, हमने यहाँ पे ऑर्डर किए हैं यूएसए से चौबीस ऐसे हेलीकॉप्टर। ये देखिए चाइना की जो सबमरीन्स हैं उन पर नजर रखने के लिए हम यूज करेंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हेलीकॉप्टर्स हैं और ऐसा नहीं है कि इन हेलीकॉप्टर्स को यूएस गवर्नमेंट मैन्युफैक्चर करती है, मैन्युफैक्चर करता है इन हेलीकॉप्टर्स को लॉकहीड मार्टिन। यूएस गवर्नमेंट बस परमिशन देती है लॉकहीड मार्टिन को कि ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं ये सेल कर सकते हैं टू इंडिया। तो याद रखिएगा M H sixty R helicopter ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ये दुनिया के सबसे एडवांस्ड मैरीटाइम हेलीकॉप्टर बताए जाते हैं। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे आईआईटी हो, बैंक हो, तो सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में आपको मिलेगी ये पिन कमेंट और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc पर और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे UPSC course for thirty six month as well. अगर मान लीजिए आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अभी आपके पास टाइम है दो तीन साल का, आराम से upsc की प्रिपरेशन करनी है, तो छत्तीस महीने का जो कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज।
मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.